Hello students, welcome to class first, today I will teach you chapter 6 आज हम लोग पढ़ेंगे शब्द रचना, ठीक है? इसको इंगलिस में word formation कहते हैं देखिए परिभासा इसका क्या है? वर्णों का मेल, वर्णों का ऐसा समू जिसका कोई अर्थ हो सब्द कहलाता है, ठीक है? अब इसमें देखिए वर्णों के मेल से बने सब्द आपने वर्ण पढ़ाई है, ठीक है? असे अह तक, कसे गय तक, अब इसमें देखिए ये बिना मात्रा वाले सब्दा है ठीक है, जैसे देखिए, बस, खत, सड़क, नल, कमल, जग ठीक है, चली नेक्स्ट पेस्ट चलते है वडों वा मात्राओं के मेल से बने शब्द, ठीक है किसान, सेब, खिलोना, जोपड़ी, किताब, कुर्सी ठीक, आप देखिए, यहाँ पे दो वरणों के मेल से बने शब्द यहाँ पर देखिए, दो वरणों के मेल से बने शब्द जब, तब, कब, अब, चल, पल, कल, नल, ठल, पर, कर, रख, उठ, खग ठग, जग, नग, हज, चड, पढ, बढ, ठीक है फिर इसके बाद देखिए, तीन वरणों के मेल से बने शब्द चहल, पहल, महल, कमल, कलम, अगर, मगर, डगर, कमर, नरम, चरण, सडक, चरम, भगत, जगत ठीक, चार वरणों के मेल से बने शब्द, बिना मात्रा वले, ठीक है शल्जम, टम्टम, कसरत, सर्वत, उपड़न, कटहल, बरतन, अधरक, मकमल, गरबळ, अन्बन, अचकन ठीक है आगे देखिए, मात्रा वाले शब्द आ की मात्रा वाले, आम, मकान, नाम, सपना, काम, अपना, दाम, पाटसाला, हात, समाचार, राजा, कारखाना ठीक, अब छोटी एकी मात्रा वाले सब्द देखिए, इसको कॉपी पे भी आपको राइट करना है देखिए, दिन, हिरन, गिन, इसी प्रकार से यह सब लिखा हुआ है बड़ी एकी मात्रा वाले सब्द देखिए माली, चाची, नाली, लड़की, डाली, दिवार, गली, विजली, नली, तितली, चली, असली अब छोटा O की मात्रा वाले मात्रा को पहचान लेजे यह छोटा O की मात्रा है उपर देखिए बड़ी E की मात्रा थी उसके और उपर छोटी E की मात्रा थी उसके और उपर A का मात्रा अब यहाँ पर छोटा O की मात्रा वाले सब्द चूहा, बबूल, भालू, कपूर, आलू, नाखून, कालू, तुफान, मूली, तराजू, फूल इसमें देखें सम्में बड़ी मात्रा लगी है कबूतर, भूल, जरूर, जूट, खजूर, भूख, सूरज इसके बाद देखें ये री की मात्रा है ठीके, री में मात्रा ऐसे लगती है जैसे देखिए, ग्रिह, क्रिशक, ब्रिच, क्रिपन, न्रिप, ब्रितान ठीके सुदेंस, आज के लिए इतना ही बाकी नेक्स्ट डे, आप लोग रीडिंग इसी प्रकार से लिखें और इसको कॉपी पे भी राइट करिए ये आपका फुरा फोंबल है ठीक, थैंक्स वर वाचिक